नमस्का दोस्तों हर हर महादेव स्वागते आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं महादेव शिव के एक एसे बड़ी चमतकार के बारे में जिसे सुन कर दोस्तों आप सभी भी खुशी से जूम उटेंगे जी हाँ दोस्तों यह चमतकारी गटना हमें हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट पर लिख के बेचते हैं सूरेज जी पाटिदार दोस्तों सूरेज जी हमें बताते हैं कि यह चमतकारी गटना उनके साथ उस समय हुई थी जब वह अपने छोटे से गाउं में रहने गए थे दोस्तो सुरेज जी का कहना है कि वह अभी अपने काम के सिलसिले में दिल्ली में निवास करते हैं परन्तो दोस्तो जब कुछ समय पहले वह चुट्टिया मनाने अपने गाउं 36 गड़ गए थे तो दोस्तो वहाँ पर उनके साथ हुई महादेव की चमतकारी गटना उन्होंने हमारे साथ आज हमें साजा करी है दोस्तो उमित करेंगे इस गटना को सुनने के बाद आपको क्या लगता है आपके मन की बाते आप हमें नीचे कमेंड बॉक्स में जरूर बताईएगा दोस्तो चली अब इस वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि सुरेश जी के साथ वह ऐसी कौन सी चमतकारी घटना हुई थी जिस घटना से सुरेश जी का महादेव शिव की प्रती बरोसा बहुत ज़्यादा बढ़ गया है एक चूटा सा गाव आता ही जहां पर मैं अपने कुछ पुराने मित्रों से मिलने गया था वह मित्र बताते हैं कि बहुत लंबे समय से हमारे खेतों में हमने जो गउंबो रहे हैं जो चीजे बो रही है उसको फसल को उगवाने के लिए बारिश काफिर लंबे समय से नहीं आ पारी है दोस्तो सुरेज जी बताते हैं कि उसी गाउं में एक बहुत ही पुराना और एक बहुत ही अद्बुत चमतकारी शिव मंदिर भी हुआ करता है। का नाम नहीं लेती है। तब सभी किसानों को ऐसास होता है कि यह बारिश उनकी कमाई का नहीं बल्गी उनके नुकसान का कारण अफ दीरे दीरे बनती जा रही है। ऐसे में दोस्तो सुरेज जी बताते हैं कि पुरे गाउं में कई सारे किसान इखटा हुए और सोच विचार क किया जाए अगर एसा ही चलता रहा तो सभी फसल खराब हो जाएगी और उन्हें बहुत बड़ा नुकसान जेलना पड़ सकता है। दोस्तो सुरेज जी बताते हैं उस समय में वहीं घड़ाता सभी किसानों की बहुत लंबी मिटिंग चल रहे थी परन्तु कोई भी नतीजा निकल कर नहीं आपा रहा था क्योंकि किसी के पास इतनी ताकत नहीं थी कि वह इस बारी बारिश से अपने गाउं को अपनी फसल को और अपने परिवार को बचा सकी। देखते ही देखते दोस्तों दीरे दीरे पानी का बहाव इतना बढ़ने लगा और बारिश की गती इतन पानी भी दिरे दिरे कर गाउं में आने लग गया था अब इसे में दोस्तों गाउं के सभी बच्चे सभी महिलाए और सभी किसान बहुत ज़्यादा घबरा जाते ही और बहुत ज़्यादा चिंतित हो जाते ही कि आकी रब किया जाए तो क्या किया जाए इसे में दोस्तों उस शुरू में बताया था कि गाउं में एक चमत प्यारी शीव मंदिर हुआ करता है तो वह अगुरी बाबा केते हैं कि इस गाउं के रखवाले स्वैम शीव जी है स्वैम महादियो है आप कितना ही कुछ भी सोच लो कितना ही कुछ भी कर लो परन्तु इस गाउं में उनकी मर्जी के मिना एक पत्ता भी यहां से वहां नहीं होता है एसे में दोस्तों वहां पर खड़े कुछ बहुत सारे भगत ऐसे थे जो महादियो के बहुत बड़े भगत भी थे और उस शमतकारी मंदिर में आना जाना भी उनका लगा रहता था तो उन लोगों को भी उन अगुरी बाबा की बातों पर बरोसा होने लगा कि हाँ यह बाबा सच मुझ सच के रहे हैं यहां के रकवाले स्वेम महादियो है और अब हमें चिंता करने की कोई बात नहीं है हम सभी मिलकर महादियो के मंदिर जाते हैं और महादियो से प्रातना करने लगते हैं महादेव ही अब इस बारिश को रोक सकते हैं और हमें बचा सकते हैं अब दोस्तो सभी लोगों की योजना बन जाती है और गाउं के सभी पुरुष वहाँ पर जाने की योजना बना लेते हैं परन्तु जैसे ही वह सभी घरों से निकलते हैं बहुत ज़धा पानी का बहुँ बढ़ने लगता है और दीरे दीरे कर बार की स्थती आने लगती है एसे में दोस्तो बहुत से लोग डर जाते हैं कि इस बार में तो अब हमारी गर हम और हमारे खेतों की फसल सब कुछ बहल जाएगी एसे में कुछ लोग पहाड़ी की तरफ भगने लगते हैं कुछ बापि महादेव की दर्शन करे बिना हम यहां से नहीं लेंगे और महादेव से प्रात्ना करे बिना हम यहां से लोटकर कहीं नहीं जाएंगे। बढ़ने लगता ही। अब दोस्तों इसे में सबी लोग डर जाते ही। परंतु फिर वह ही मत करते ही और केते ही कि अब हम इस मंदिर के यहीं खड़े रहेंगे। महादेव के चर्णों में ही पड़े रहेंगे। चाहे फिर यहाँ पानी हमें बहा क्यों ना ले जाए। तो द इतने जितने जगह में वहाँ लोग खड़े थे उन्हें कोई भी छोट कोई भी नुकसान नहीं पूछता ही। देखते ही देखते दोस्तों सभी लोग महादेव से प्रात्ना करते हैं कि हमें हमारे परिवार को उसी के साथ हमारे खेतों को बचा लीजिए। दोस्तों कहते हैं कि वहाँ मंदीर एक बहुत ही चमतकारी मंदीर हुआ करता ही। इसे में दोस्तों महादेव अपने भक्तों की पुकार बहुत जल्द सुन लेते ही। और दीरे दीरे फिर दोस्तों वहाँ पे खड़े। सबी लोग देखते हैं कि पानी का बहाव बहुत कम होने लगा ही और बारिश भी बहुत कम होने लगी है और फिर दोस्तों कुछी समय बात पूरी तरीके से बार की इस्तती भी समाप्थ हो जाती है और बारिश भी रूख जाती है फिर केवल उनके खेतों में इतना ही पानी ब आतना मांग सकते ही इसे में दोस्तो महाद ये उन्हें अपने सभी सच्चे भक्तों की पुकार सुनी और पुरे गाओं को बचा लिया फिर सभी लोग बहुत खुश हो जाते ही और उस चमतकारी मंदिर के बहुत बड़े भक्त हो जाते ही तो दोस्तो सुरेज जी की यह घटन सुनने के बाद आपके मन में क्या विचार आटा है आपको क्या लगता है आपकी बाते आमें नीचे कमेंड में जरूर बताइए तो आज किस वीडियो में दोस्तों आपकी लिवज इतना ही जल्द मिलेंगे दोस्तों आप से अगली ही एक और इसी नई सच्ची चमतकारी ग बहुत बहुत धन्यवाद